पहले तो आप सभी लोगों को होली की हार्दिक शुभकामनाएं। एक कहावत आप लोगों ने सुनी होगी और याद रखिए ये मान्यता थी और पहले की कहावत आप लोग कह सकते हैं कि अगर होली पर आप अपने दुश्मन दुश्मन पर भी रंग डाल देते थे तो उसमें कोई लड़ाई झगड़ा नहीं होता था। और इसी को लेकर एक प्रचलित कहा कहावत रही है कि दीवारी का दीवारी दीवारी का लोटा, यानी कि दीपावली दीपावली पर अगर कोई किसी को लूट ले या फिर होली पर कोई किसकी किसी की कुटाई कर दे, समझ रहे हैं, मतलब लड़ाई कर ले, तो उसकी एफआईआर नहीं होती थी। लेकिन आज आप देखिए समय बदल चुका है, हमारे जो भी त्योहार हैं वो फीके पड़ चुके हैं। अगर आप लोग आज अपने ही लोगों पर अगर रंग डाल देते हैं उनसे बिना पूछे, तो आप देखते हैं वो भी लड़ाई कर बैठते हैं। तो आप सभी के मन में एक सवाल जरूर आता होगा, मुझे लगता है, कि आखिर ये होली मनाई क्यों जाती है, इसकी क्या मान्यता है, हमारी संस्कृति से किस तरह से जुड़ी हुई है। आज इन सब पर हम लोग बात करेंगे और आपके दिमाग में जो भी सवाल रहेंगे उनके आप मुझे लगता है कि जवाब आपको मिल भी जाएंगे। तो आपको बता दूं कि हर त्योहार के पीछे कोई ना कोई कहानी जरूर होती है, कोई ना कोई किस्सा जरूर जुड़ा होता है उससे। और होली मनाए जाने के पीछे भी एक कहानी है। और कहते हैं कि प्राचीन काल में हिरण्यकश्यप नामक राजा बड़ा ही अत्याचारी और अत्यंत बलशाली असुर राजा था, राक्षस राजा था हिरण्यकश्यप। और आप देखिए इसका अत्याचार धरती पर बढ़ा हुआ था। तो अपनी शक्ति के मद में चूर होकर वह स्वयं को भगवान मानने लगा था। और आप देखिए इस तरह के जब भी राजा हुए तो उसके बाद भगवान को आना पड़ा, जो अपने को ही भगवान समझता था। और उसने सारी प्रजा को आदेश दिया कि सब लोग ईश्वर की आराधना छोड़कर केवल उसी की आराधना किया करें। और प्रजा भगवान के स्थान पर उसकी पूजा करती थी। पर उसका बेटा प्रहलाद ईश्वर का अनन्य भक्त था। वो आपने देखा होगा कि हर परिवार में एक आपको इस तरह का राक्षस कैटेगरी का भी मिल जाएगा। और अगर आप देखिए कोई राक्षस कैटेगरी का परिवार है तो उसमें आप देखिए भगवान राम की तरह या भगवान राम को चाहने वाला भी उस परिवार में एक मेंबर मिल ही जाता है। अब आप लोग रावण के परिवार में चले जाइए, आप सभी जानते हैं, या फिर आप लोग कंस के परिवार में चले जाइए, समझ रहे हैं आप लोग, तो ऐसा भी है। और फिर आप देखेंगे उसके अपने पिता की बात ना मानी और उसने ईश्वर की भक्ति में ही खुद को लीन कर लिया। और पिता के क्रोध की सीमा ना रही, यानी कि अब देखिए उसका ही बेटा, मतलब आप सोचिए भगवान में रुचि रख रहा है, भगवान को मान रहा है, और आप सोचिए कि पूरी पूरी उसके क्षेत्र की प्रजा ऐसा नहीं कर रही, उसकी बात मान रही है, तो स्वाभाविक सी बात है कि उसके पिता को क्रोध आना है। और हिरण्यकश्यप ने प्रहलाद को मरवाने के बाद के बहुत उपाय किए, पर ईश्वर की कृपा से कोई भी उपाय सफल ना हो सका।
और हिरण्यकश्यप की एक बहन थी जिसका नाम था होलिका। उसे यह वरदान प्राप्त था कि आगे उसे आग उसे जला नहीं सकती है। होलिका आप लोग जलन करते हैं ना, जलाते हैं ना, इससे जुड़ी हुई इनकी कहानी है। तो हिरण्यकश्यप की आज्ञा से प्रहलाद को होलिका की गोद में बैठाकर आग लगा लगा दी गई। पर ईश्वर की महिमा अपरंपार होती है। प्रहलाद तो बच गया पर होलिका जल गई। और इस घटना को याद में हर साल हर साल रात को होलिका जलाई जाती है और अगले दिन रंगों का त्योहार बड़े धूमधाम से मनाया जाता है। अब समझ में आया आपको कि होलिका दहन क्यों करते हैं? तो ये कहानी जुड़ी हुई है। भगवान कृष्ण पर आधारित भी एक कहानी है, क्योंकि किसी त्योहार को मनाने की कई एक तरह से कहानियों से जुड़ा रहता है। होली का पर्व किसी किस खुशी से मनाया जाता है, इस विषय में अनेक कथाएं भी प्रचलित हैं। एक कथा के अनुसार भगवान कृष्ण ने दुष्टों का वध कर गोप गोपियों के साथ रास सजाई, तब से होली का प्रचलन माना जाता है। अब हम लोग एक किसी कहानी को लेकर नहीं बोल सकते कि इसके कारण मनाई जाती है, ये सभी कहानियां इससे जुड़ी हुई है। ये आपको स्क्रीन पर कुछ पिक्चर भी दिखाई दे रही हैं। और वृंदावन में आप सभी जानते हैं कि कृष्ण ने राधा और गोप गोपियों के साथ रंग भरंगी रंग भरी होली खेली थी। और वृंदावन में आप देखिए फेमस है होली वहाँ खेलना, और कई लोग वहाँ जाते भी हैं। और इसी कारण वृंदावन की होली सबसे अच्छी और विश्व प्रसिद्ध मानी जाती है। और इस मान्यता के अनुसार जब श्री कृष्ण दुष्टों का संहार करके वृंदावन लौटे तब होली का प्रचलन हुआ। और हिंदू धर्म में एक ही त्यौहार को मनाए जाने के पीछे कई कहानियां होती हैं। ठीक है, हिंदू मान्यता के अनुसार श्री कृष्ण ने रंगों के माध्यम से रास रचाई, तब से होली का प्रचलन हुआ। सूरदास, नंददास आदि कृष्ण भक्त कवियों ने श्री कृष्ण और राधा की होली खेलने का बड़ा ही मनोहारी वर्णन करके उनके पदों में किया है। और आज भी वृंदावन की कुंज गलियों में जब सुनहरी पिचकारी उसे रंग बिरंगे फव्वारे छूटते हैं तो अबीर गुलाल बिखरता है। आप जाए तो कभी देखिएगा। होली मनाने के पीछे भाव अगर हम देख, और दुनिया भर में आपको देखने को मिलेगा, कई देशों में मनाई जाती है होली। होली के दिन होली के दिन लोग एक दूसरे से मिल मिलने जाते हैं, जहां गुलाल रंग से उनका स्वागत भी किया जाता है। इस दिन लोग अपनी शत्रुता भूलकर शत्रु को भी गले लगा लेते हैं। कहते हैं कि रास्ते में इस दिन अगर कोई शत्रु भी मिल जाता है तो होली के दिन, उस पहले के ज़माने की देखिए मैं बात कर रहा हूँ, आज के समय में तो आप देखिए किस तरह से समय बदल चुका है। मनुष्य केवल मनुष्य रह जाता है और इस दिन सभी धर्म, जाति और छोटे बड़े दो दूसरे एक दूसरे को गुलाल लगाते हैं। होली मनाए जाने के आपके पीछे का भाव यह है कि लोग एक दूसरे से शत्रुता को भूल जाएं, फिर से रिश्तों की शुरुआत करें और होली का त्यौहार आपसी मतभेद और वैर को दूर भी रखता है। ठीक है, और देश विदेश दोनों जगह आप देखेंगे होली का त्यौहार आपको देखने को मिले। होली के अलग अलग रूप भी आप लोग देखते होंगे। विश्व के अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग तरह से होली खेली जाती है। कहीं फूल भरी होली तो कहीं लठमार होली, कहीं होली का नाम ही अलग होता है। जैसे वृंदावन आप जाइए, मथुरा में होली, वृंदावन वृंदावन मथुरा में होली। तो ये आपको पिक्चर दिख रही है सामने, लठमार होली। तो उत्तर प्रदेश के ये मंदिर शहर होली मनाने के लिए जगह जगह प्रसिद्ध है और होली के अनूठे उत्सव का अनुभव करने के लिए हर साल मार्च के महीने में दुनिया भर के लोग इस दो, इन दो शहरों में जाते हैं। मथुरा में होली का उत्सव एक भव भव्य प्रसंग है क्योंकि यह भगवान कृष्ण की जन्मभूमि है और मंदिरों को यहाँ सजाया जाता है। घाटों के चारों ओर आप देखेंगे संगीतमय जुलूस सुने सुने जा सकते हैं। लोग मज़ेदार रस्मों में भाग लेते हैं, जैसे लठमार होली, फूलन वाली होली, लोकप्रिय रंग वाली होली। और वृंदावन में बांके बिहारी मंदिर होली उत्सव के लिए आकर्षण का केंद्र है, जहाँ लोग फूलों का उपयोग कर होली खेलते हैं। ये उत्सव आश्चर्यजनक और एक सप्ताह से अधिक समय तक चलता है। वहीं पंजाब में अगर आप देखें होली, देखिए पंजाब में भी आपको पिक्चर दिख रही होगी आपकी स्क्रीन पर। तो पंजाब में होला मोहल्ला नामक एक त्यौहार है जो हिंदू त्यौहार होली के साथ मेल खाता है। यह तीन दिवसीय त्यौहार है जहाँ सिख अपनी सैन्य शैली और साहस का प्रदर्शन करके अपनी संस्कृति और सिख योद्धाओं को मनाते हैं। और इसमें घुड़सवारी, रंगों के साथ खेलना, भांगड़ा, संगीत बजाना, कविता पाठ करना जैसे कई बार कई मज़ेदार समारोह शामिल होते हैं। वहीं राजस्थान में अगर आप देखें, दिख रहा है आपको स्क्रीन पर एक पिक्चर राजस्थान से जुड़ी हुई, तो हिंदू राजघरानों का घर है और यह राज राज्य जान, जनता जानता कि होली कैसे मनाई जाती है। होली के लिए सबसे अच्छे शहर अजमेर, उदयपुर, पुष्कर, बीकानेर, राजस्थान की बात कर रहा हूँ, जयपुर। उत्सव की शुरुआत होलिका के पुतलों को जलाने और होली की पूर्व संध्या पर अलाव जलाने से होती है। अगले दिन लोगों को लोक संगीत का आनंद लेते हुए देखा जा सकता है। लोक नाटकों सड़कों पर नृत्य किया जा सकता है। और राजस्थान में माली होली जैसी विविधताएं भी है, जहां पुरुष महिलाओं पर रंग फेंकते हैं जबकि महिलाएं कपड़े या डंडे के टुकड़े से प्रतिरोध करते हैं, प्रतिशोध करते हैं। केरल में भी आप देखते हैं, ये सामने आपकी स्क्रीन पर केरल की भी एक तस्वीर है। हालांकि यह छुट्टी केरल में एक निज निजी मामला है, निजी और उत्तरी राज्यों में होने वाले पागलपन के आसपास कहीं नहीं है। इसका नाम मंजुल कुली है और कुछ मंदिरों में कोंकणी समुदाय, कुडुम्बी, गोंड, सारावत ब्राह्मणों द्वारा मनाया जाता है। अनुष्ठानों में होली की पूर्व संध्या पर अलाव जलाना या देवी दुर्गा को अर्पित करने के लिए मिट्टी में से मगरमच्छ का निर्माण करना और बुराई पर लड़ाई शामिल है। अगले दिन इस सब, इन समुदाय के सभी सदस्य रंगों, पानी की बंदूकों, नृत्य के साथ खेलते हैं इस होली को। खासकर आप लोग अगर देखें तो भारत और नेपाल में होली को बड़े बिंदास तरीके से मनाते हैं। तो यही कहानी जुड़ी हुई है। अलग अलग राज्यों में इनके अलग अलग नाम पड़ जाते हैं और अलग तरीके से मना लेते हैं। लेकिन उत्तर भारतीय राज्यों में अगर आप देखें तो ये होली के नाम से ही चर्चित रहता है और आप सभी लोग देखते भी रहते होंगे।
कि आज होली है। पहले आप देखिए कि त्योहारों में रंग था। आप देखिए कि तैयारी अगर हो, दीपावली की बात कर लीजिए तो आप देखते होंगे दस पंद्रह दिन पहले से तैयारी शुरू हो जाती थी। होली की आप देखिए अलग अलग दिन होली होती थी। कभी आप देखिए वो कहते थे नाले की होली, फिर आप दूसरे दिन किसी और नाम होली दे देते थे, गोबर की होली, फिर रंग की होली, छोटी होली, दीपावली, बड़ी दीपावली। इस तरह के कई त्योहारों में रंग भरे रहते थे, रंग बिरंगे रहते थे। अब पता नहीं लोगों के पास टाइम टाइम तो उतना ही है, चौबीस घंटा पहले था, चौबीस घंटा आज भी है, लेकिन लोगों में अब पता नहीं क्यों हटते जा रहे हैं अपने त्योहारों से, अपनी संस्कृति, कला संस्कृति से। चलिए तो आप लोग एंजॉय करिए, आपकी ज़िंदगी में भी इसी तरह रंग बिरंगी बनी रहे, खुशहाल रहें, यही ऊपर वाले से दुआ करिए।